हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। बात करेंगे आज एक 28% crypto में जीएसटी की, LUNC की। इसमें कुछ पॉजिटिव चीज़ें हो रही हैं। देखिए, मेरा काम है आपको चीज़ें बताना, अब नेगेटिव हैं या पॉजिटिव हैं वो एक अलग मैटर है, लेकिन चीज़ों को आपके सामने लाना ज़रूरी है। दूसरा, थोड़ा सा मार्केट के बारे में। चलिए पहले लेते हैं 28% जीएसटी। देखिए साहब, 28% जीएसटी अभी ऐसी कोई प्लानिंग कहीं भी नहीं है। देखिए, अभी जो एफएम की तरफ से यानी फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से जो एक न्यूज़ निकली वो थी कि साहब हम crypto को रेगुलराइज करेंगे और वो 2023 में होगा, फर्स्ट क्वार्टर में हो सकता है, मे बी अगर डिले हुआ तो सेकंड क्वार्टर में हो जाएगा। र्यूमर जो निकल रहा है यानी जो बात निकल रही है वो 2023 के फर्स्ट क्वार्टर की बात चल रही है, यानी कि जनवरी से लेके मार्च तक तो रेगुलराइजेशन की बात चल रही है। लेकिन ये 28% जीएसटी की बात किसने और कहां से चला दी, ये चीज़ अभी भी ऑथेंटिक रूप से कहीं से भी नहीं है। देखिए, मेरे पास जब ये कमेंट्स आए तो मैंने फिर जो है, काफ़ी देखा, मैं कहा कहीं से कोई इसकी ऑथेंटिक चीज़ मिलनी चाहिए कि आखिर कहीं कोई ऐसी बात है क्या कि कहीं से ऐसी कोई पॉजिटिव चीज़ निकली है कि साहब crypto के लिए तो नुकसान हो जाएगा 28%, भाई सरकार का तो चलो ठीक है फ़ायदा हो जाएगा, लेकिन crypto तो ये मान लीजिए खत्म ही हो जाएगा, 30% टैक्स हो गया, 28% जीएसटी हो गया, 1% टीडीएस हो गया, कितना इंसान देगा। तो 28% वाली ऐसी कोई भी बात अभी नहीं है, आप इसको फिलहाल अपने दिमाग से निकाल दीजिए। जब भी कोई ऐसी कोई बात होगी तो ज़रूर जो है कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऑफिशियली ऑर्डर इस तरीके का आएगा, तो फिर देखिए वो चीज़ सबको पता चलेगी। लेकिन क्या है कि कुछ लोग खाम खा जो है बात होती नहीं, उसका तिल का ताड़ बना देते हैं। तो 28% जीएसटी की बात अभी ऐसी बिल्कुल भी नहीं है crypto में, जब होगी तब आपको अपडेट जरूर करूंगा। बाकी आ जाते हैं अब LUNC पर। देखिए LUNC अप एंड डाउन चल रहा है, मैंने तो पहले ही कहा है कि इसका देखिए अभी अपना कोई वजूद नहीं है, ये केवल दूसरों के भरोसे पर चल रहा है कि दूसरे एक्सचेंज इसको कितना सपोर्ट करेंगे उसी हिसाब से इसका प्राइस अप एंड डाउन हो जाता है। अब अभी एक देखिए LUNC के लिए गुड न्यूज है, क्योंकि etoro और crypto डॉट कॉम ये दो एक्सचेंज हैं जिन्होंने LUNC को सपोर्ट करने के लिए बोला है। अब crypto डॉट कॉम, देखिए crypto डॉट कॉम ने अपनी तरफ से ये बात क्लियर कर दी है कि साहब हम तो देखिए जो ऑन चेन है यानी कि टेरा क्लासिक की जो अपनी चेन है उसके जरिए जो भी होगा उसमें हम 1.2% का आपको जो है वो बर्न कर देंगे, लेकिन ऑफ चेन के लिए crypto डॉट कॉम अभी भी राजी नहीं है। ऑन चेन तो वो राजी है लेकिन ऑफ चेन अभी भी राजी नहीं है। etoro, देखिए etoro ने बहुत ही पॉजिटिव स्टेप लिया है।
उसने ज़रूर ये बात कही है कि हाँ, हम ऑन चेन यानी टेरा क्लास के जो चेन पे जो भी बर्न होगा वो, और ऑफ चेन यानी कि उनके पास जो भी फंड आएगा LUNC का, उसमें 1.2% जो है उसको हम ऑफ चेन भी बर्न करेंगे और ऑन चेन भी बर्न करेंगे। तो ये तो है जी LUNC में कुछ पॉजिटिव चीज़ जो कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन वो कहते हैं ना कि सब के सब अभी एक तरफ देख रहे हैं, वो किसकी तरफ? बाइनेंस। अभी भी बाइनेंस ने ये चीज़ अपनी तरफ से बिल्कुल भी क्लियर नहीं की है कि वो इसमें अभी कौन सा स्टेप लेंगे। पहले उन्होंने एक ट्वीट करके ये बोल दिया था हम दोबारा से इसको एक तरह से अपने डिसीजन को देख रहे हैं कि हमें इसमें क्या करना चाहिए, करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। तो अभी तक वो उस डिसीजन को नहीं कर पाए हैं कि उनको करना है या नहीं करना है। लेकिन ज़्यादातर एक्सचेंज जो बाइनेंस की तरफ देख रहे हैं वो यही देख रहे हैं कि बाइनेंस क्या स्टेप लेगा, उसके हिसाब से हम भी वो स्टेप लें। तो लेकिन कुछ एक्सचेंज हैं जो अपना डिसीजन कहते हैं बोल्ड तरीके से ले सकते हैं। तो जैसे crypto डॉट कॉम हुआ, etoro हुआ, इन्होंने क्या किया एक तरह से सामने से आगे बोला है कि ठीक है हम ये चीज़ करेंगे। तो ठीक है, etoro ने जो है अपना 1.2% ऑफ चेन और ऑन चेन दोनों तरीके से एक तरह से हामी भर दिए, और crypto डॉट कॉम केवल जो है अभी ऑन चेन ही करेगा, ऑफ चेन 1.2% वन नहीं करेगा। तो ये हो गया LUNC के लिए गुड न्यूज। और अब आ जाते हैं हम मार्केट पर। देखिए मार्केट अभी भी अपना वोलेटाइल ही रहेगा और मे बी अभी ऐसे ही चलेगा, इसमें कोई बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन्स नहीं आने वाले जब तक कुछ वेल्थ नहीं करेंगे। मैंने आपको अपने सुबह के वीडियो में बताया था कि ये अब केवल वो कहता है कंफ्यूज करके उन्होंने छोड़ दिया, अब रह गया वेल्स के हाथ में कि वेल्स किस तरीके से इसको हैंडल करती हैं। यहाँ पर देखिए छोटे इन्वेस्टर का तो कुछ नहीं है, छोटा इन्वेस्टर तो केवल वो कहता है कि मदारी जो खेल दिखाने आता है ना तो केवल देखता रहता है। तो छोटा इन्वेस्टर तो केवल बैठ के देख रहा है कि हमें क्या करना है और उसके हाथ में कुछ है भी नहीं। तो अब देखते हैं मार्केट किस करवट बैठेगी। लेकिन हाँ, आपका एक सपोर्ट है 18,200 का, अगर ये ब्रेक होगा तो फिर आपको 17,500 पे ले जाएगा। अगर 18,200 से जब तक बीटीसी ऊपर जाता रहेगा तब तक तो देखिए सब कुछ ठीक है। देखिए अब इतना वोलेटिलिटी तो आनी आनी है, जो उन्होंने फेड के जो इंटरेस्ट रेट आया उसके हिसाब से देखिए यहाँ तक तो आना है। लेकिन ये है कि यहाँ से अगर वो ऊपर, अ, पंप करता रहेगा तो कुल मिला के कहीं ना कहीं मामला थोड़ा सा ठीक ठाक रहेगा। अगर इसको ब्रेक करके नीचे आए तो फिर 17,500 भी आप देखने के लिए तैयार रहिए। तो ये है मार्केट का हाल जो अभी 24 आवर कम से कम देखते हैं क्या होता है। तो आगे फिर मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ। नमस्कार।